फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ oppo A fifteen S में या फिर oppo के किसी और मॉडल में आप यहाँ पे icon style कैसे change कर सकते हैं अपने फ़ोन का। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आइकन का स्टाइल मैंने चेंज किया है, तो कुछ आपको यहाँ पे हेक्सागोनल स्टाइल में आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे मैंने अभी चेंज कर रखा है। अगर आपको इस इसी तरह से स्टाइल change करना है तो इसके लिए आप यहाँ पे स्क्रीन पे टच करके रखेंगे, सेटिंग पे क्लिक करेंगे, इसके बाद यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है, आपको यहाँ पे सेट icon style का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इस पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे आपको डिफ़ॉल्ट तरीके से देखने को मिलेगा इस टाइप से आइकन, ठीक है, आपके फ़ोन में। तो यहाँ पे आप मटेरियल स्टाइल कर सकते हैं, तो आपको यहाँ पे इस टाइप से आइकन का स्टाइल देखने को मिलेगा। पेबल शेप में कर सकते हैं तो पेबल शेप में आपको इस टाइप का शेप देखने को मिलेगा। और यहाँ पे कस्टम कर देंगे तो कस्टम पे आपको यहाँ पे इस टाइप से इसका जो फोरग्राउंड है, मतलब जो आइकन का अंदर से बना हुआ है पिक्चर, वो छोटा बड़ा हो हो जाता है यहाँ से, और आइकन का साइज़ यहाँ से छोटा बड़ा हो जाता है। और यहाँ पे आइकन का शेप आप दे सकते हैं, स्क्वायर दे सकते हैं, हेक्सागोनल, और यहाँ पे इस टाइप से दे सकते हैं, और ये वाला साइज़ स्टाइल, ठीक है। तो इस टाइप से आप यहाँ पे इसका स्टाइल change कर सकते हैं। तो मैं ये वाला लगा दूँगी और इसके बाद अप्लाई पे क्लिक कर दूँगी। यहाँ पे अप्लाई हो चुका है और अप्लाई होने के बाद यहाँ पे आपका स्टाइल कुछ इस टाइप का दिखता है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो इस टाइप से आप यहाँ पे icon style और इसका कलर वगैरह, शेप वगैरह सब कुछ चेंज कर सकते हैं। I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।